माँ, क्या लिखूं उसके बारे में जिसने मुझे लिखना सिखाया हो? मेरी हैसियत ही क्या उसके सामने जिसने मेरी हैसियत को गढ़ा हो? माँ है वो, ब्रह्मांड की रचयिता है, जगत जननी है। मैं क्या लिखूंगा उसके बारे में? हमारी गलतियां, हमारा गुरूर, गुस्सा सब चुपचाप अंदर दबा लेती है। दुखों के पहाड़ को सीने पर रखकर हमारे मंगल की कामना करती है, जिसके जीवन का सिर्फ एक ही मकसद है, हमें खुश देखना। क्या बोलूं मैं उसके बारे में जिसने मुझे बोलना सिखाया? माँ की महिमा का बखान तो अनंत काल तक खत्म ही नहीं हो सकता। तो फिलहाल हम माँ की गाथा को विराम देकर जानते हैं कि mothers day की शुरुआत कब और कैसे हुई। आज अंतर्राष्ट्रीय मातृ दिवस है, international mothers day. मई महीने का दूसरा रविवार दुनिया भर के माओं को समर्पित किया जाता है। आज हम निस्वार्थ प्रेम की उस देवी को याद करेंगे जिनकी वजह से हम और आप इस धरती पर हैं। जानेंगे कि कैसे शुरू हुआ और क्यों खास है यह दिन। माना जाता है कि आधुनिक युग में matri divas पहली बार अमेरिका में शुरू हुआ था। anna jarvis नामक एक महिला की माता चाहती थी कि माताओं के नाम पर भी कोई दिन होना चाहिए। अपनी माँ की इच्छा को पूरा करने के लिए जार्विस ने इसके लिए अमेरिका में एक बड़ा आंदोलन लड़ा। अपनी माता के निधन के तीन साल बाद 1908 में जार्विस ने उनके लिए एक स्मृति समारोह रखा। यह आयोजन वेस्ट वर्जीनिया के सेंट एंड्रूज मेथोडिस्ट चर्च में किया गया था। कहा गया था कि जार्विस उस समारोह में खुद नहीं शामिल हुई थी। उन्होंने वहां उपस्थित लोगों को एक टेलीग्राम भेजा जिसमें उन्होंने उस दिन का महत्व को बताया और साथ ही सभी लोगों के लिए सफेद कार्नेशन का फूल भी गिफ्ट किया था। जार्विस का अपनी मां को याद करने के तरीके को लोगों ने हर साल मनाना शुरू कर दिया और बाद में यह कई अन्य देशों द्वारा भी अपनाया गया। matri divas तो ठीक है, लेकिन माँ को याद करने का, माँ से मोहब्बत करने का कोई दिन नहीं होता, कोई वजह नहीं होती। आज के दिन माँ के लिए सबसे बेहतर तोहफा है उनसे प्यार के दो शब्द कहना, उनके साथ समय बिताना, क्योंकि माँ को तो कुछ चाहिए ही नहीं सिवाय आपकी खुशी के। अब मैं अपनी बात को मुनव्वर राना के एक शेर से ख़त्म करना चाहूँगा कि इस तरह मेरे गुनाहों को वो धो देती है, इस तरह मेरे गुनाहों को वो धो देती है, माँ बहुत गुस्से में होती है तो रो देती है। धन्यवाद।